आप सभी का स्वागत है आज के इस महान अनुभव की जीवनी पर आप सभी का स्वागत है। आज हम एक महान अनुभव की जीवनी पर आपको एक परिचय देंगे जिसका नाम है Jems Young Simpson. Jems Young Simpson एक स्कॉटलैंड के डॉक्टर हम कह सकते हैं, इनको फिजिशियंस कह सकते हैं। इनका इतिहास हम जानने की कोशिश करेंगे, आखिर इन्होंने क्या किया, मेडिकल क्षेत्र में इनका क्या योगदान था। तो Jems young simpson का जो जन्म हुआ था वो स्कॉटलैंड में हुआ था, बाथगेट वेस्ट लोथियन में, बाथगेट वेस्ट लोथियन में हुआ था 7 जून 1811 को। इनका जो परिवार था एक मिडिल क्लास का परिवार था, लेकिन सबसे बड़ा प्रश्न ये था कि जो Jems young simpson थे बहुत ही प्रतिभाशाली थे और इनकी प्रतिभाशाली को देखते हुए इनका जो एडमिशन था, इनका जो एडमिशन था एडनबरा यूनिवर्सिटी जो थी, एडनबरा यूनिवर्सिटी जिसको हम कह सकते हैं एडनबरा विश्वविद्यालय में 14 साल की उम्र में ही इनका दाखिला हो गया। 14 साल की उम्र में इनका मेडिकल में दाखिला हो गया और ये अपने मेडिकल की पढ़ाई 18 साल की उम्र में ही कंप्लीट कर ली। 18 साल की उम्र में कंप्लीट कर ली। और जब ये अपनी मेडिकल की पढ़ाई कंप्लीट कर ली तो उन्होंने क्या किया, जब अपना प्रैक्टिस शुरुआत किया तो प्रैक्टिस के दौरान उन्होंने देखा कि एक बार उस मेड एक बार उन्होंने देखा एक पेशेंट ऐसा आया था जिसके पैर में घाव थे और वो घाव इतना गंभीर हो गया था कि उस पैर में पॉइजन हो गए थे। तो उनके सीनियर उसका ट्रीटमेंट कर रहे थे। ट्रीटमेंट करने के लिए वह जो पेशेंट था काफी उसमें दर्द हो रहा था, वो काफी चिल्ला रहा था। तो उसके ट्रीटमेंट के लिए उन्होंने क्या किया, उसके पैर को रस्सी से बांध दिया। पैर को रस्सी से बांधने के बाद उसका जब ट्रीटमेंट शुरू हुआ तो वह जो पेशेंट था काफी चिल्ला रहा था, चिल्लाते चिल्लाते मूर्छित हो गया और उसको देखते देखते Jems young simpson भी क्या हो गए, मूर्छित हो गए। और जब मूर्छित हो गए तो कुछ समय बाद जब उनको होश आया तो उनके दिमाग में चलने लगा कि आखिर क्या हम कुछ ऐसी कोई ऐसी मेडिसिन को न लाएं कि जिससे क्या हो जाए कि उस दवा को देने के बाद व्यक्ति को पेन न हो और हम उसकी surgery आसानी से कर सकें, उसका ऑपरेशन आसानी से कर सकें। तो यह बात उन्होंने अपने मित्रों के के साथ शेयर की। जब उन्होंने अपने मित्रों के साथ शेयर की तो उनके मित्रों ने उसको हंसी मान ली। क्या मान ली? हंसी मान ली। फिर धीरे धीरे उनके विचार में ये चीज हमेशा गूंजती रही, गूंजती रही। फिर एक ऐसा समय आ गया, सिम्पसन साहब की लाइफ का एक ऐसा समय आ गया, वो समय था 4 नवंबर 1847। 4 नवंबर 1847 को वो लैब में मेडिसिन पर अपना रिसर्च कर रहे थे। तो उस लैब में एक मेडिसिन ऑलरेडी बनी हुई थी और उस मेडिसिन को उनके बगल का एक डॉक्टर उसे क्या कर रहा, सूंघ रहा था।
और सूंघते सूंघते वो डॉक्टर क्या हो गया, मूर्छित हो गया। और ये चीज सिम्पसन साहब देख रहे थे और जब मूर्छित हो गया तो सिम्पसन साहब भी अपने चेयर से उस चेयर की तरफ गए और उस मेडिसिन को उन्होंने भी सूंघा और वो भी क्या हो गए, मूर्छित हो गए। अब जब दोनों मूर्छित हो गए तो हुआ क्या, कुछ समय के बाद सिम्पसन साहब की वाइफ उस लैब में आती है और इस सिचुएशन को देखने के बाद वो चिल्लाने लगती है, काफी आवाज देती है, जिससे लोग वहां पर एकत्रित होते हैं। डॉक्टर उसका ट्रीटमेंट इन लोग का करना शुरू करते हैं और ट्रीटमेंट में देखा गया, पाया गया कि उनके सभी बॉडी के सभी अंग अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं, उन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा हुआ है। फिर कुछ समय के बाद सिम्पसन साहब को होश आता है। सिम्पसन साहब को जब होश आता है तो वो पहली आवाज यही देते हैं, हम जो चीज खोज रहे थे वह चीज हमें मिल गई है, वह चीज हमें मिल गई, वह चीज मिल गई। क्या मिल गई? उन्होंने कहा क्लोरोफॉर्म जो लैब में हमें मिला पड़ा था, बना पड़ा था, आज उस क्लोरोफॉर्म का अब प्रयोग हम निश्चेतक के रूप में करेंगे। अब यही एक हमारी मेडिसिन होगी जिसका हम सेल चिकित्सा में प्रयोग करेंगे। मीन्स सेल चिकित्सा में हम इस दवा को देकर अब हम व्यक्तियों का ट्रीटमेंट करेंगे, ऑपरेशन करेंगे, जो भी करेंगे, जिससे कि व्यक्तियों को क्या हो, पीड़ा ना हो। तो क्लोरोफॉर्म को निश्चेतक के रूप में प्रयोग करने वाले अगर कोई साइंटिस्ट हैं वह है Jems young simpson है, Jems young simpson है। लेकिन आज के समय में, आज के समय में क्लोरोफॉर्म जो कि निश्चेतक रूप में प्रयोग की जाती थी, आज के समय में इसका प्रयोग निश्चित रूप में नहीं किया जाता, इसको बैन लगा दिया गया है। इसका रीजन होता है क्लोरोफॉर्म से बॉडी पर डिफरेंट टाइप के साइड इफेक्ट होते हैं। अब उस साइड इफेक्ट होने की वजह से उस पर बैन लगाया गया है। आज के समय में और सस्ती दवाएं जो साइड इफेक्ट ज्यादा न डालें उनका प्रयोग किया जाता है। जैसे उसमें कुछ एग्जाम्पल मैं आपको बताना चाहूंगा, हेलोथेन, हेलोथेन में फ्लोरेथेन होता है और आपको आइसोफ्लोरेन होगा। तो कुछ ऐसे मेडिसिन हैं जैसे हेलोथेन, ये सस्ती दवा है जिसका यूज प्रयोग आजकल निश्चेतक के रूप में क्लोरोफॉर्म के स्थान पर किया जाता है।